नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और मैं चांदनी Mahendras तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूँ। तो बज चुके हैं सुबह की कितने, साढ़े छह बज चुके हैं और आज है फिफ्थ ऑफ दिसंबर और बिल्कुल जो है वीकेंड की शुरुआत हो चुकी है। तो आज है सैटरडे, ठीक है। फटाफट जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं जल्दी से सेशन को क्या कर देना है, शेयर करते जाना है सेशन को, आप जहाँ जहाँ पे भी कनेक्टेड हो। और देख लेते हैं कि हमारे साथ जो है कौन कौन जुड़ चुका है और हमारे आज के हैशटैग से शुरुआत करते हैं जो है कौन सा, I can I will and yes you can you will. भाई आज जो है आईबीपीएस क्लर्क का एग्जामिनेशन है, तो best of luck to all those जिनका आज आईबीपीएस क्लर्क का एग्जामिनेशन है। बिल्कुल एग्जामिनेशन को तोड़ कर आना है, फोड़ कर आना है, ठीक है ना। बढ़िया से पेपर देना है, काम डाउन होकर पेपर देना है। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स हमारे साथ ऐसे भी जुड़े होंगे जिनका एक एग्जामिनेशन है और जिनका एग्जामिनेशन है वो नहीं भी जुड़े होंगे, कोई इशू नहीं है, बाद में वो सेशन को देख सकते हैं। तो जल्दी से बता दो कि वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है कि नहीं, is everything okay? Okay, Vishnu sir हमारे साथ जुड़ चुके हैं, very good morning OP sir, Saurabh sir, Kanchan ma'am, Manish sir, Pranav sir, Suraj sir, भाई very good morning to all of you. अगर हम बात करें जनार्दन सर, यस हमारे साथ जुड़ चुके हैं, Uday sir, Prajwal sir, Ragini ma'am जो है वो जुड़ चुकी हैं, प्रणव सर, धीरज सर, सब लोग जो है हमारे साथ कनेक्टेड हो चुके हैं। तो वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है, everything is okay. Okay, Om Prakash sir का आज एग्जामिनेशन है, भाई Om Prakash sir best wishes है आपको, बढ़िया से एग्जामिनेशन देकर आना। प्री का पेपर जो है वो बिल्कुल सिंपल सा होता है, ऐसे हलवे जैसा पेपर होगा, बस शुरू से स्पीड को क्या करके रखना ओम सर, मेंटेन करके रखना है। और शुरुआत करते हैं आज के इंपॉर्टेंट डे से, और आज डेफिनेटली फिफ्थ ऑफ दिसंबर को आज इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो जल्दी से देख लेते हैं कि कौन सा इंपॉर्टेंट डे जो है आज सेलिब्रेट किया जा रहा है। वो है इंटरनेशनल वॉलंटियर डे जो है आज सेलिब्रेट किया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय स्वयं सेवक दिवस जो है वो मनाया जा रहा है आज, इंटरनेशनल वॉलंटियर डे मनाया जा रहा है। अगर हम बात करें तो यूनाइटेड नेशंस जो है, संयुक्त राष्ट्र इस डे को सेलिब्रेट कर रहा है और थीम दी गई है जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, आपस में जो है एक दूसरे का सहयोग करते हुए काम करते हुए जो है वही थीम दी गई है, together we can through volunteering, together we can through volunteering ये दी गई है थीम और आज मनाया जा रहा है इंटरनेशनल वॉलंटियर डे। जल्दी से देख लेते हैं कि आज है फिफ्थ ऑफ दिसंबर और मनाया जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय स्वयं सेवक दिवस, इंटरनेशनल वॉलंटियर डे, जिसको थीम दी गई है together we can through volunteering, हम एक साथ स्वयं सेवा के माध्यम से सब कुछ कर सकते हैं, ये आज के डे को थीम दी गई है। तो सारे इंपॉर्टेंट डेज जो हैं आपको लिस्ट में मिलते जाएंगे पीडीएफ में, तो बिल्कुल क्या होता जा रहा होगा, रिवाइज होता जा रहा होगा सबका। और सबसे पहले न्यूज की तरफ बढ़ते हैं, current affairs एनालिसिस की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले न्यूज आ रही है आयुष मिनिस्ट्री से। तो ministry of AYUSH to develop Nisarg Gram campus at Pune as the twenty first century abode of naturopathy. AYUSH मंत्रालय पुणे के निसर्ग ग्राम परिसर को प्राकृतिक चिकित्सा नेचुरोपैथी के 21वीं सदी के आवास के रूप में विकसित करेगा। तो अगर हम बात करें आयुष मिनिस्ट्री की, जिसका फुल फॉर्म क्या है, आयुर्वेद, योग, यूनानी, सिद्धा एंड होम्योपैथी। आयुष मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि जो निसर्ग ग्राम कैंपस है पुणे का, ठीक है, पुणे का जो निसर्ग ग्राम कैंपस है उसे जो है नेचुरोपैथी का बोर्ड बना दिया जाएगा। मतलब प्राकृतिक चिकित्सा नेचुरोपैथी जो है उसको पूरी तरीके से विकसित किया जाएगा, जहां पर नेचुरोपैथी के द्वारा, हर्ब्स के द्वारा जो है सारे के सारे इलाज जो है वो किए जाएंगे। तो एक इम्पॉर्टेंट जो है वो काम किया है किसने, आयुष मिनिस्ट्री ने। हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो है अलग-अलग जगह जाते हैं नेचुरोपैथी का ट्रीटमेंट लेने के लिए, तो वैसे ही पुणे के में भी अब क्या रहेगा, निसर्ग ग्राम कैंपस बनाएगा आयुष मिनिस्ट्री। और आयुष मिनिस्टर कौन है भाई, श्रीपद येसो नायक जी हैं, जिनका पास है कौन सी ministry, Ayush ministry. Next news की तरफ बढ़ रहे हैं। 15 year old Indian American Gitanjali Rao, a brilliant young scientist and inventor, has been named by Time magazine as the first ever kid of the year for her astonishing work. भारतीय मूल की 15 साल की भारतीय किशोरी गीतांजलि राव को मेधावी युवा वैज्ञानिक एवं आविष्कारक को उनके शानदार कार्य के लिए टाइम पत्रिका में अब तक का पहला किड ऑफ द ईयर के रूप में जो क्या किया गया है, नामित किया गया है। तो टाइम्स मैगजीन की अगर हम बात करें तो सबसे पहली जो है फर्स्ट एवर किड रही है जिन्हें जो है उनके एस्टोनिशिंग वर्क के लिए क्या किया गया है, उन्हें जो है शामिल किया गया है टाइम्स मैगजीन में। अगर हम बात करें इंडो अमेरिकन गीतांजलि राव की, तो इन्होंने बहुत सारे जो है एप्लीकेशंस भी बनाए हैं, ऐप भी बनाए हैं, जिसमें से एक जो है साइबर बुलिंग से कैसे निपटा जा सके, ठीक है ना, साइबर बुलिंग से कैसे निपटा जा सके उस पर भी जो है ऐप बनाए। साइबर बुलिंग का मतलब क्या होता है, जो दूसरों की प्रोफाइल्स बना बनाकर या दूसरों की फोटोज का इस्तेमाल कर करके उन्हें क्या किया जाता है, हैरास किया जाता है, टॉर्चर किया जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें सोशल मीडियाज में, इंटरनेट में, तो वो कहलाती है साइबर बुलिंग। उससे रिलेटेड भी इन्होंने एक ऐप डिजाइन किया था। इसके अलावा ओपियम के इस्तेमाल को, मतलब जो नशा करने की चीज़ है ओपियम, उसके इस्तेमाल को कैसे जो है कम किया जा सके लोगों में। इसके अलावा अगर हम बात करें तो बहुत सारी टेक्नोलॉजी पर काम किया है इन्होंने कि पानी के कंटामिनेशन को, जो पानी में जो है हानिकारक चीजें होती है उसको कैसे रोका जा सके, तो ऐसे बहुत सारे इनोवेशंस किए हैं। तो यंग साइंटिस्ट और इन्वेंटर कही जाती हैं गीतांजलि राव, जिन्हें जो है टाइम्स मैगजीन ने किड ऑफ द ईयर के रूप में अपनी मैगजीन में क्या किया है, नामित किया है। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। In a major move, the Defense Ministry has approved the creation of a new post of Deputy Chief for Military Operations and Strategic Planning in the Army as a part of mega reforms in the Army headquarters. एक बहुत बड़ा कदम उठाते हुए रक्षा मंत्रालय ने सेना मुख्यालय में बड़े सुधार के तहत सेना में सैन्य अभियान एवं रणनीतिक नियोजन के उप प्रमुख पद के सृजन को मंजूरी दे दी है। तो आर्मी में एक नया पोस्ट जो है उसे जो है बनाने की कोशिश की गई है, डिफेंस मिनिस्टर ने उसको अपनी मंजूरी दी है। ठीक है, अगर हम बात करें तो डिफेंस फोर्सेस में कोई भी जो नई पोस्ट बनाना वो बहुत ही कठिन काम होता है और डिफेंस मिनिस्ट्री ने ये काम किया है कि आर्मी में एक नई पोस्ट रहेगी, डेप्यूटी चीफ की एक पोस्ट रहेगी जो पूरे के पूरे मिलिट्री ऑपरेशंस और स्ट्रैटेजिक प्लानिंग को देखेगा कि कैसे कैसे जो है प्लानिंग की जाएगी आगे। तो सैन्य अभियान एवं रणनीतिक नियोजन के उप प्रमुख पद के सृजन को मंजूरी दे दी है। तो एक नई पोस्ट बना दी गई है किसमें, इंडियन आर्मी में। किसने बनाया है, डिफेंस मिनिस्ट्री ने बनाया है। नेक्स्ट अगर हम अगली न्यूज की तरफ बढ़े तो मेजर डिफेंस पार्टनर है यूएसए इंडिया का। तो USA has approved India's request to purchase US dollar 90 million worth of military hardware and services in support of its fleet of C-130J major Super Hercules aircraft. America ने 9 करोड़ डॉलर मूल्य के सैन्य अभ्यरण खरीदने एवं C one thirty J super Hercules विमान के बेड़े के पक्ष में सेवाएं प्रदान करने के भारत के अनुरोध को क्या दे दी है, मंजूरी दे दी है। तो यूएसए ने अप्रूव किया है इंडिया की रिक्वेस्ट को और जो है परचेस किए जाएंगे 90 मिलियन यूएस डॉलर के मिलिट्री हार्डवेयर और सर्विसेज। ठीक है, तो C one thirty J super Hercules aircraft जो है दोनों कंट्रीज के बीच में अग्रीमेंट साइन हुआ है, तो मेजर डिफेंस पार्टनर है यूएसए, किसका, इंडिया का। तो अब जो है C one thirty J super Hercules aircraft की बात की गई है तो अमेरिका ने जो है इंडिया की रिक्वेस्ट को जो है वो मान लिया है और इंडिया की रिक्वेस्ट को मानते हुए अब परचेस किए जाएंगे मिलिट्री हार्डवेयर एंड सर्विसेज दोनों कंट्रीज के द्वारा। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगली न्यूज की तरफ बढ़े, Swiss food company and drink major Nestle said it would invest around US dollar 3.6 billion over the next 5 years to cut greenhouse gas emissions across its manufacturing locations. Switzerland की खाद्य एवं पेय कंपनी नेस्ले इंडिया ने अगले 5 साल के दौरान अपने विनिर्माण गंतव्यों पर ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन पर कटौती के लिए 3.6 अरब डॉलर का निवेश करने की क्या की है, घोषणा की है। तो अगर हम सबसे पहले बात करें नेस्ले की, तो भाई नेस्ले जो है वो स्विट्जरलैंड स्विस फूड कंपनी है, ठीक है ना, और जो है मेजर ड्रिंक्स भी बनाती है नेस्ले। इसने ये कहा है कि ये 3.6 बिलियन यूएस डॉलर जो है इसका निवेश करेगी अगले 5 सालों के लिए, ताकि अपने ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को रोक सके उसकी जो मेजर मैन्युफैक्चरिंग लोकेशंस है। तो ग्रीन हाउस गैस की अगर हम बात करें तो ग्रीन हाउस गैस जो है वो हानिकारक होती है, ठीक है ना, ओजोन लेयर डिप्लीशन में भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो ये ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कहीं ना कहीं क्या करना है, कम करना है, कट करना है, जिसके लिए बहुत सारी कंपनीज जो है अलग-अलग प्रोजेक्ट्स चलाती हैं जिससे उनकी मैन्युफैक्चरिंग लोकेशन से जो निकलता हुआ धुआं है वो ग्रीन हाउस गैस एमिशन का एक बहुत बड़ा सोर्स होता है, उसे रोका जा सके। उसके लिए नेस्ले ने यह कहा है कि वो 3.6 यूएस जो है बिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट करेगी आने वाले कितने सालों के लिए? पांच सालों के लिए। आने वाले कितने सालों के लिए? पांच सालों के लिए। और ध्यान रखना है कि नेस्ले जो है स्विस फूड कंपनी है, ठीक है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा हमारे लिए। नेक्स्ट आते हैं अगली न्यूज की तरफ। Prime minister Narendra Modi ji delivered a keynote address at the IIT 2020 global summit. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आईआईटी 2020 वैश्विक शिखर सम्मेलन में मुख्य वक्तव्य दिया है। तो अगर हम बात करें तो आईआईटी 2020, ठीक है, ये जो आईआईटी एल्यूमिनियम है, मतलब इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है, आईआईटी जो एल्यूमिनाई है, इसका पूरा का पूरा ये एक समूह है जो 2013 में बनाया गया था, जिसमें जितने भी जो है आईआईटीएंस है और जो दूसरी कंट्रीज में चले गए हैं, जो इंटेलेक्चुअल्स थे हमारे देश के, वो सब मिलकर जो है इस मीटिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। तो आईआईटी 2020 का एक वर्चुअल समिट जो है उसको मोदी जी ने क्या किया है, वहां पर अपनी की स्पीच डिलीवर की है। अगर हम बात करें तो इस पूरे के पूरा जो की नोट दिया गया है और ये जो ग्लोबल समिट हुआ है आईआईटी 2020 नाम का, इसे जो है पैन आईआईटी 2020 कहा गया है, जो यूएसए की तरफ से कंडक्ट करवाया गया। और इसके अलावा इसकी जो थीम दी गई थी वो दी गई थी क्या, फ्यूचर फॉर ऑल। इसकी जो थीम दी गई थी वो किस थीम पर बातचीत की गई है, फ्यूचर फॉर ऑल, जिस पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के बारे में बातचीत हुई है, कैसे जो है कंजर्वेशन किया जाए अलग अलग चीजों चीजों का, बायोडाइवर्सिटी कैसे मेंटेन की जाए, जैव विविधता कैसे मेंटेन की जाए, इस पर जो है पूरा एक ग्लोबल समिट हुआ है। और यूएसए की तरफ से ये ग्लोबल सम्मेलन जो है करवाया गया और प्राइम मिनिस्टर ने जो है अपना क्या दिया है, कीनोट स्पीच भी दी थी। तो आईआईटी एल्यूमिनाई जो है पूरा का पूरा इसमें आता है और एक ग्लोबल सम्मेलन होता है हर वर्ष। और इस बार की थीम क्या दी गई थी, ध्यान रखना, फ्यूचर फॉर ऑल, ठीक है, इस बार की थीम दी गई थी future for all. Next news की तरफ बढ़े। Former US ambassador to India Richard Verma has joined leading financial services company Mastercard as its executive vice president for global public policy and regulatory affairs. Bharat में अमेरिका के पूर्व राजदूत रिचर्ड वर्मा को भुगतान कंपनी मास्टरकार्ड में वैश्विक लोक नीति और नियामकी मामलों का कार्यकारी उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है ग्लोबल पब्लिक पॉलिसी और रेगुलेटरी अफेयर्स का किसे, जो पहले यूएस थे कौन, रिचर्ड वर्मा, उन्हें बना दिया गया है मास्टर कार्ड का एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया। अब मुझे कोई एक बात बता दो कमेंट बॉक्स में लिखकर कि मास्टर कार्ड के प्रेसिडेंट कौन है। <clears throat> जल्दी से लिखकर बता दो, हम बहुत बार कर भी चुके हैं इसे। मास्टर कार्ड के प्रेसिडेंट कौन है? इन्हें तो एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है, वो भी ग्लोबल पब्लिक पॉलिसी और रेगुलेटरी अफेयर्स का। मास्टर कार्ड के प्रेसिडेंट कौन है जल्दी से बता दो। और मास्टर कार्ड जो है कहाँ की कंपनी है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? यस, इसका हेडक्वार्टर जो है कहाँ पर लोकेटेड है जल्दी बताओ।
फटाफट बता दो। बहुत बढ़िया, Bablu sir, Janardan sir, Ragini ma'am, जल्दी से बता दो। भीम महाराणा। मास्टर कार्ड जो है कहाँ की कंपनी है, और अगर मैं बात करूं तो मास्टर कार्ड के प्रेसिडेंट कौन है? <clears throat> जल्दी से फटाफट सेशन को क्या भी करते जाना है भाई, शेयर भी करते जाना है, फटाफट बता दो शिवम सर, मास्टर कार्ड जो है कहाँ की कंपनी है? हाँ भाई, हालचाल जो है बाद में पूछ लेना, ठीक है। जब वीडियो एंड हो जाएगा तो नीचे वाला कमेंट बॉक्स जो है थोड़े मिनट्स के लिए ओपन रहता है, तब हालचाल पूछते रहना बिल्कुल आराम से। क्लर्क का पेपर है भाई ऋषभ सर, बिल्कुल अच्छे से पेपर देना। फर्स्ट शिफ्ट में तो नहीं होगा तभी यहाँ पे मौजूद हो, सेकेंड या थर्ड शिफ्ट में होगा, ठीक है। जल्दी से बता दो भाई, यूएसए की कंपनी है, ये तो आंसर आ गया, ठीक है। मास्टर कार्ड जो है यूएसए की कंपनी है, ये तो आंसर आ गया, वेरी गुड, ठीक है। और प्रेसिडेंट का नाम भी बताना है भाई, ठीक है, यूएसए की कंपनी है, प्रेसिडेंट का नाम भी बताना है, जल्दी से बता दो। सुप्रिया मैम ने जो है आंसर दे दिया है अजय बांगा, ठीक है। अजय बांगा जी जो है वो मास्टर कार्ड के क्या है, प्रेसिडेंट हैं। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। ये ने बनाया गया है एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है किसका, मास्टर कार्ड का। बहुत बढ़िया, यस। यहाँ दामिनी मैम का भी इवनिंग में होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। दिव्यांश सर, भारती मैम, जिन जिन का एग्जामिनेशन है भाई बढ़िया से पढ़ना है, ठीक है। इंडिया की तरफ से जो है वो कौन है, अजय बांगा जी हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। रिचर्ड ब्रांसन जो है वो बिल्कुल, वो भी जो है एक सीईओ की तरह काम कर रहे हैं प्रिया मैम, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें अगली न्यूज की तरफ, तो भाई इंडियन नेवी जो है कल नेवी डे मनाया गया था, उसी के उपलक्ष्य में Indian Navy is undertaking a passage exercise which is known as PASSEX with Russian Federation Navy RUFN in the Eastern Ocean region IOR from fourth to fifth December 2020। भारतीय नौसेना 4 से लेकर 5 दिसंबर तक पूर्वी हिंद महासागर क्षेत्र आईओआर में रूसी फेडरेशन नेवी के साथ एक मार्ग अभ्यास पैसिक्स कर रही है, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें तो आप स्क्रीन पर देख रहे हो कि दोनों कंट्रीज जो है एक एक्सरसाइज कर रही हैं। अब ये जो एक्सरसाइज है नेवी एक्सरसाइज, जिसमें शक्ति प्रदर्शन भी किया जाएगा, दोनों किस किस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती हैं इसके बारे में भी जो है क्या किया जाएगा, पावर को शो किया जाएगा। तो इंडिया जो है रशिया के साथ पैसिक्स नाम का जो है वो क्या कर रही है, नेवी अभ्यास कर रही है। डिफेंस एक्सरसाइज अगर हम बात करें तो नेवी एक्सरसाइज कर रही है कहां पर, इंडियन ओशन रीजन में, ईस्टर्न इंडियन ओशन रीजन में, मतलब आईओआर में, हिंद महासागर क्षेत्र में किया जा रहा है। इसके अलावा इंडिया रशिया के साथ एक और एक्सरसाइज करती है, कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है भाई, इंदिरा। कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है, इंदिरा। और नेवी डे के उपलक्ष्य में जो है पैसिक्स एक्सरसाइज की जा रही है फोर्थ से लेकर फिफ्थ दिसंबर तक, ठीक है। मतलब कल से लेकर आज तक जो है इंडियन ओशन रीजन के ईस्टर्न पार्ट में ये पूरा का पूरा पैसिक्स नाम का जो है नेवी अभ्यास चल रहा है। और इंडिया जो है एक और एक्सरसाइज करती है रशिया के साथ, कौन सी, इंदिरा नाम की करती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगली न्यूज की तरफ बढ़े। Union Minister of Finance and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman ji Observed the 63rd founding day of the Directorate of Revenue Intelligence, that is DRI, the apex anti-smuggling intelligence and investigation agency functioning under the aegis of Central Board of Indirect Taxes and Customs. देखो बहुत सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। केंद्रीय वित्त और कॉर्पोरेट मामलों के मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने राजस्व खुफिया निर्देशालय जो डीआरआई है उसके सिक्सटी थर्डवें स्थापना दिवस का अवलोकन किया, जो केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क के तत्वाधान में शीर्ष विरोधी तस्करी खुफिया और जांच एजेंसी के तरह कार्य करती है। तो क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो सुनना। सबसे पहले तो निर्मला सीतारमन जी फाइनेंस मिनिस्ट्री के अलावा उनके पास कौन सा मंत्रालय है भाई? कॉर्पोरेट अफेयर्स है। दूसरा पॉइंट जो है सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे रहा किसका? सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन रहा किसका? डीआरआई का, डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस। किसका रहा? डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस का। उसका उन्होंने क्या किया? शुभारंभ किया। ठीक है, अगर हम बात करें तो ये डीआरआई है क्या? डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस, ये एक सर्वोच्च लेवल की एंटी स्मगलिंग इंटेलिजेंस और इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है। ठीक है, ये जो स्मगलिंग की जाती है, तस्करी की जाती है, उसके लिए ये हाईएस्ट इंस्टीट्यूट है। यही सारी की सारी स्मगलिंग इंटेलिजेंस और इन्वेस्टिगेशन चेक करता है कौन? डीआरआई। जो किसके अंडर काम करता है? सीबीआईसी के अंडर काम करता है। जो किसके अंडर काम करता है? सीबीआईसी के अंडर काम करता है। और सीबीआईसी क्या है? Central Board of Indirect Taxes and Customs है। ठीक है, Central Board of Indirect Taxes and Customs है। एक सीबीडीटी होता है, Central Board of Direct Taxes होता है, लेकिन ये जो एंटी स्मगलिंग एजेंसी है, ठीक है, डीआरआई, ये किसके अंडर काम करती है? सीबीआईसी के under, Central Board of Indirect Taxes and Customs. तो डीआरआई का सिक्सटी थर्ड नंबर का फाउंडेशन डे था, जिसकी जो शुभारंभ किया है वो किसने किया है? निर्मला सीतारमन जी ने किया। तो बहुत सारे पॉइंट्स जो है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगला जो न्यूज आ रही है, APEDA and NABARD signed MOU in interest of agriculture and allied sectors. APEDA और नाबार्ड कृषि और संबंध क्षेत्रों के हित में समझौते ज्ञापन पर दोनों ने क्या किया है? हस्ताक्षर किया है। तो नाबार्ड और अपेडा के बारे में बात हो रही है। दोनों के दोनों ऐसी एजेंसीज हैं जो एग्रीकल्चर को, कृषि को बढ़ाने का काम करती हैं। दोनों के बीच में क्या हुआ है? एमओयू साइन हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है। किस क्षेत्र में? एग्रीकल्चर और उससे जुड़ी हुई एक्टिविटीज, उससे अलाइड एक्टिविटीज को बढ़ाने के लिए। थोड़ी सी अगर हम न्यूज के बारे में और बात करें तो ध्यान से देखना। थर्ड ऑफ दिसंबर को अपेडा, जिसका फुल फॉर्म क्या है? Agriculture and Processed Food Products Export Development Authority, Agriculture and Processed Food Products Export Development Authority, और नाबार्ड, जिसका full form National Bank for Agriculture and Rural Development है, दोनों ने मिलकर जो है अग्रीमेंट साइन किया है एग्रीकल्चर और उससे जुड़ी हुई एक्टिविटीज के क्षेत्र में। इसके अलावा एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी को कैसे इंप्लीमेंट किया जाए जिससे हमारे देश में जो कृषि का उत्पादन हो रहा है उसे तेजी से हम क्या कर सके, उसका निर्यात कर सके। ठीक है, इस वजह से दोनों के बीच में क्या हुआ है, अग्रीमेंट साइन हुआ है। अगर मैं बात करूं तो कौन-कौन से क्षेत्र में दोनों कोऑपरेट करेंगे अपेडा और नाबार्ड?
फार्म रिलेटेड स्टेक होल्डर्स, इसके अलावा अवेयरनेस प्रोग्राम चलाना, वर्कशॉप्स चलाना, इसके अलावा किसानों की आय को जैसा कि सरकार ने भी कहा है दुगना करना है 2022 तक, फार्मर्स की इनकम को डबल करना है 2022 तक, उस पर भी ये दोनों जो है मिलकर काम करने वाले हैं। अब अगर मैं बात करूं अपेडा की, फुल फॉर्म क्या था? Agriculture and processed food product export development authority, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली में है। अगर हम बात करें इसके चेयरमैन का नाम क्या है? एम अंगामुत्तु, ठीक है ना। अपेडा के जो चेयरमैन है उनका नाम क्या है? एम अंगामुत्तु। और सेक्रेटरी है डॉक्टर सुधांशु, और सेक्रेटरी है डॉक्टर सुधांशु, क्योंकि डॉक्टर सुधांशु जी ही मौजूद रहे थे अपेडा की तरफ से एमओयू साइन करते वक्त। इसके अलावा अगर हम बात करें नाबार्ड की, तो नाबार्ड का हेडक्वार्टर भाई कहाँ पर है? मुंबई में ही है, ठीक है। और इसके चेयरमैन कौन है? गोविंद रजालू चिंताला जी। कौन है? गोविंद रजालू चिंताला जी। पहले बहुत समय तक हर्ष कुमार भनवाला जी रहे। अगर हम बात करें नाबार्ड की, national bank for agriculture and rural development की, तो नाबार्ड बना था 1982 में, मतलब छठवीं पंचवर्षीय योजना में बना हुआ है नाबार्ड, सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान में बना हुआ है नाबार्ड, जिसमें से काफी बार जो है SSC में क्वेश्चन पूछा गया है कि नाबार्ड कौन सी पंचवर्षीय योजना में बना था, ठीक है। तो दोनों के बीच में एमओयू साइन हुआ है। देखो दोनों का हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट रहेगा, अपेडा का no doubt full form important रहेगा, ठीक है ना। और अगर मैं बात करूं तो अपेडा के चेयरमैन इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये सारी ऑर्गेनाइजेशन न्यूज में बनी हुई है, जैसे कि एक हमने देखा था ट्राइफेड न्यूज में बनी रहती है, ठीक है, एक हमने देखा था नाफेड न्यूज में बनी रहती है, ठीक है, और एक हमने अभी देख लिया कौन सी न्यूज में बनी हुई है भाई, अपेडा न्यूज में बनी हुई है। तो ये सब जो है एपेक्स इंस्टीट्यूट्स हैं जो अलग अलग लेवल पर काम कर रही है और सबके फुल फॉर्म्स जो हैं और इनके हेडक्वार्टर्स क्या हैं, डेफिनेटली इंपॉर्टेंट रहेंगे। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं तो वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने रिलीज किया है एक डाक स्मारक, ठीक है, पोस्टेज स्टैम्प जो है रिलीज किया है किसके ऑनर में, आई के गुजराल जी के ऑनर में, ठीक है। अगर मैं बात करूं आई के गुजराल जी की, इंद्र कुमार गुजराल जी की, तो देश के क्या रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। फटाक से बता दो कौन से नंबर के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं देश के, आई के गुजराल जी। तो वेंकैया नायडू जी ने जो है स्वर्गीय आई के गुजराल जी के सम्मान में डाक टिकट जो है वो जारी किया है, आप स्क्रीन पर देख रहे हो। तो एक डाक टिकट जो है जारी किया गया है इंद्र कुमार गुजराल जी की याद में, उनके जो है सम्मान में। जल्दी से बता दो कौन से नंबर के भाई प्राइम मिनिस्टर रहे हैं देश के। अगर हम इस न्यूज के बारे में बात करें तो फोर्थ ऑफ दिसंबर को वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने जो है वर्चुअल तरीके से एक पोस्टेज स्टैंप निकाला है, ठीक है, late prime minister of India और फ्रीडम फाइटर है इंद्र कुमार गुजराल जी के उपलक्ष्य में। आई के गुजराल जी जो है वो देश के बारहवें नंबर के क्या रहे, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। इन्होंने 1997 से इनका कार्यकाल चला था, कब तक, 1998 तक चला था, तो twelfth prime minister of India रहे हैं। इनका जन्म जो है झेलम में हुआ था, जो अब पाकिस्तान में है, ठीक है, इनका जन्म जो है झेलम में हुआ था, जो अब पाकिस्तान में है।
इनके पूरे के पूरे कार्यकाल में, ठीक है, इंडिया के जब ये एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर रहे आई के गुजराल जी, इन्होंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो है प्रिंसिपल्स लेकर आए थे, जिसे गुजराल डॉक्ट्रीन के नाम से भी जाना जाता था। 2012 में इनकी जो है इनका जो है निधन हो गया था लंग इन्फेक्शन की वजह से। तो कौन से नंबर के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट रहेगा, कौन से नंबर के भाई ट्वेल्थ नंबर के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, झेलम में जो इनका जन्म हुआ था, जो अब कहाँ पर लोकेटेड है, पाकिस्तान में लोकेटेड है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आ रही है, सबने जो है आई होप देख ली होगी, ग्लोबल टीचर प्राइज दिया गया है भाई, ग्लोबल टीचर अवार्ड दिया गया। आप देख रहे हो खुशी का ठिकाना नहीं है भाई, इतना बड़ा अमाउंट जो मिला है, ठीक है। महाराष्ट्र के टीचर जो है उन्हों-, उन्होंने जीता है ग्लोबल टीचर पुरस्कार जो है उन्हें मिला है। किस लिए? इन्होंने जो है एजुकेट किया है गर्ल्स को, और इसके अलावा जो है ये अपना हाफ ऑफ द रिवॉर्ड जो है जो अदर पार्टिसिपेंट्स है उनके साथ क्या करने वाले हैं, शेयर करने वाले हैं। तो महाराष्ट्र के जो टीचर हैं उन्हें क्या मिल गया है, उन्होंने जीता है ग्लोबल टीचर अवार्ड जो है, ग्लोबल टीचर पुरस्कार उन्हें मिला है, ठीक है। तो खुशी का ठिकाना नहीं है भाई, बहुत ज्यादा पैसा जो है वो दिया गया है। अब सुनो, रंजीत सिंह दिसाले जी, ठीक है, रंजीत सिंह दिसाले जी को मिला है क्या, ग्लोबल टीचर प्राइज दिया गया है। ये टीचर है जिला परिषद प्राइमरी स्कूल में, कहां पर, सोलापुर डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र के। इन्हें जो है यूएस डॉलर वन मिलियन का पुरस्कार दिया गया है as a global teacher prize 2020। ये जो प्राइस है ये दिया जाता है वार्के फाउंडेशन के द्वारा। ये जो प्राइस है दिया जाता है वार्के फाउंडेशन के द्वारा यूनेस्को के साथ मिलकर। यूनेस्को क्या है, United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है, पेरिस फ्रांस में। वार्के फाउंडेशन जो है वो जो है एक यूके की फाउंडेशन है जो बहुत सारी कंट्रीज में ये अवार्ड डिस्ट्रीब्यूट करती है, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो स्टीफन फ्राई जो इंग्लिश कॉमेडियन, एक्टर, राइटर और प्रेजेंटर है, उन्होंने ये अनाउंसमेंट किया था वर्चुअल सेरेमनी के through. National History Museum London से जो है ये अनाउंसमेंट किया गया था, पहली बार ये अनाउंसमेंट जो है वर्चुअली किया गया था, ठीक है, जिसमें किसका नाम अनाउंस हुआ, रंजीत सिंह दिसाले जी का, जो कहाँ से बिलोंग करते हैं, महाराष्ट्र के जिला परिषद प्राइमरी स्कूल सोलापुर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, और उन्हें ये अवार्ड दिया गया है। इनको ये अवार्ड मिला क्यों है? इनको ये अवार्ड इसलिए दिया गया है क्योंकि इन्होंने जो है लाइफ ऑफ यंग गर्ल्स को बदला है जिला परिषद प्राइमरी स्कूल में, और इस कोरोना के समय जो है, इस कोरोना के समय जो है क्यूआर मतलब quick response coded text book revolution लेकर आए हैं, ठीक है। तो ये एक ऐसी टेक्स्ट बुक्स लेकर आए थे जो क्यूआर कोड को स्कैन करके आराम से अवेलेबल हो जाती थी और आसानी से जो है बच्चियों से क्या कर पा रही थी, पढ़ पा रही थी। तो इन्होंने कोरोना के समय जो है बच्चियों को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाया है, जिस वजह से इन्हें क्या दिया गया है, इस अवार्ड से नवाजा गया है।
ठीक है, तो रंजीत सिंह दिसाले जी ने ये भी अनाउंस किया है कि जो half of the prize money है वो शेयर करेंगे जो टॉप टेन फाइनलिस्ट थे उनके साथ, ठीक है ना। तो इन्होंने ये भी बात कह दी है, तो भाई दिल बड़ा होना चाहिए, पैसा तो ठीक है वो तो ठीक है, लेकिन दिल बड़ा होना चाहिए, इतना नाम तो कमा ही लिया है। ये फर्स्ट टाइम है जब किसी ग्लोबल टीचर प्राइज में ये कहा गया है कि किसी व्यक्ति ने अपने अवार्ड को शेयर करने की बात कही है कि वो जो है अवार्ड को क्या करेंगे, शेयर करेंगे अगले पार्टिसिपेंट्स के साथ। तो अनाउंसमेंट कर दी गई है, मतलब ऐसा नहीं है कि बाद में मुकर जाएंगे, ठीक है ना, वो जो है प्राइस मनी क्या करने वाले हैं, बिल्कुल शेयर करने वाले हैं। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो एक इंपॉर्टेंट जो है आज की कटिंग आ रही है, आरबीआई ने कल जो है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने क्या निकाली है, रिपोर्ट निकाली है। आरबीआई की कल एमपीसी कमेटी ने क्या निकाली है, रिपोर्ट निकाली है, ठीक है। आरबीआई जो है मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट निकालता है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है आरबीआई की रिपोर्ट निकालती है। और इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में कितने मेंबर्स होते हैं, छह मेंबर्स, तीन मेंबर्स आरबीआई की तरफ से और तीन मेंबर्स भारत सरकार की तरफ से, जिसमें किसी भी रेट को चेंज नहीं किया गया है। तो कल जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट निकाली है, मौद्रिक नीति की रिपोर्ट निकाली है आरबीआई में, उसमें किसी भी रेट में कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं, सारे रेट्स को वैसे क्या वैसे ही रखा गया है, ठीक है। अगर हम बात करें तो सीआरआर कितना परसेंट ही चल रहा है, एसएलआर कितना परसेंट ही चल रहा है, रेपो रेट कितना परसेंट चल रहा है, रिवर्स रेपो रेट कितना परसेंट चल रहा है, बैंक रेट कितना परसेंट चल रहा है और एमएसएफ कितना परसेंट चल रहा है, फटाक से बता दो। CRR, SLR, repo rate, reverse repo rate, bank rate और एमएसएफ कितना कितना परसेंट चल रहा है, ठीक है, ये बता दो। यस, ओके ओके, ठीक है सुप्रिया मैम, एक बार पहले भी दिया था, बिल्कुल जो है उसे ढूंढ लूंगी, आप भी मीडिया में एक बार चेक कर लेना, आपको जो है पीडीएफ वहां पे अवेलेबल होगी, फिर भी आप चेक कर लेना, ठीक है ना। यस, अगर हम बात करें सीआरआर फटाक से बता दो कितना परसेंट चल रहा है भाई, तीन परसेंट। एसएलआर कितना परसेंट चल रहा है, एटीन परसेंट। रेपो रेट कितना परसेंट चल रहा है, फोर परसेंट। रिवर्स रेपो रेट कितना परसेंट चल रहा है, कौन बताएगा, three point three five percent. Bank rate कितना चल रहा है, फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट, ठीक है ना। और एमएसएफ भी कितना चल रहा है भाई, फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट चल रहा है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। सोना मैम भाई एटीन परसेंट चल रहा है, ठीक है ना। सोना मैम कितना परसेंट चल रहा है, एटीन परसेंट चल रहा है। भाई जीडीपी कही गई है कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट मतलब सकल घरेलू उत्पाद जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, कम हुआ है, कितना, माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट जो है वो हो गया है। मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो देश की बाउंड्री के अंदर चीजों का उत्पादन किया जाता है वो क्या हुआ है, कम हुआ है और कॉन्ट्रैक्शन हुआ है कितना, माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है ना। पहले जो है माइनस नाइन पॉइंट फाइव परसेंट की बात की गई थी, अब माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट जो है जीडीपी क्या हुई है, कम हुई है, कॉन्ट्रैक्ट हुई है। बाकी सारे के सारे रेट जो है उन्हें क्या रखा गया है, वैसे का वैसे ही बना के रखा गया, तो स्टेटस क्वो रखा गया है, कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं, ठीक है ना, कोई भी चेंजेस जो है नहीं किए गए हैं। एमएसएफ जो है four point two five percent equivalent है किसके भाई, बैंक रेट के हितेन सर, किसके इक्विवेलेंट है भाई, बैंक रेट की इक्विवेलेंट है। बहुत बढ़िया किरण मैम, ठीक है भाई।
सीआरआर और रेपो रेट में कंफ्यूज मत होना, सीआरआर और रेपो रेट में कंफ्यूज मत होना। रेपो रेट हमेशा ज्यादा रहेगा किससे, रिवर्स रेपो रेट से। रेपो रेट हमेशा ज्यादा रहता है किससे, रिवर्स रेपो रेट से, ठीक है। तो बाकी सारे के सारे पॉलिसी रेट्स को जो है स्टेडी रखा गया है और ये कहा गया है कि जीडीपी कॉन्ट्रैक्ट हुई है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है वो कम हुआ है, minus seven point five percent contraction हुआ है। इसके अलावा बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स भी किए गए हैं। आगे जो है हम अपने क्वेश्चन सीरीज में एमसीक्यूज में देखते हैं। भाई very good morning to all of you. और एक बहुत ही दुखद खबर निकल कर आई कल रात में, लक्षद्वीप के administrator lieutenant governor Dineshwar Sharma ji का जो है क्या हो गया है, निधन हो गया है, ठीक है ना। तो दिनेश्वर शर्मा जी जो है उनका क्या हो गया है, निधन हो गया है। वो आईबी के अध्यक्ष रह चुके थे, चीफ रह चुके थे इंटेलिजेंस ब्यूरो के, इंटरलोकेटर रह चुके थे कहां पर, असम और जम्मू एंड कश्मीर में। तो हाल ही में जो है कल ही उनका क्या हो गया है, निधन हो गया है। तो लक्षद्वीप के एडमिनिस्ट्रेटर दिनेश्वर शर्मा जी जो है उनका निधन हुआ चेन्नई के हॉस्पिटल में। सिर्फ और सिर्फ 66 ईयर्स के थे, सिर्फ और सिर्फ कितने, 66 ईयर्स के थे। 1979 बैच के आईपीएस ऑफिसर जो कहाँ से बिलोंग करते थे, बिहार से बिलोंग करते थे। ये आईबी के डायरेक्टर रहे, इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर रहे 2014 से लेकर 2016 तक। इसके अलावा डीमोनेटाइजेशन के समय, डीमोनेटाइजेशन के समय जो है इन्होंने गवर्नमेंट की जो एजेंसी बनी थी उसकी भी क्या की थी, उसमें भी ये शामिल थे, ठीक है। जो 8 नवंबर 2016 में डीमोनेटाइजेशन हुआ था उसमें भी जो गवर्नमेंट ने एक ब्यूरो बनाया था उसमें ये शामिल थे, ठीक है। तो इनका जो है <clears throat> ठीक है, जब इनका रिटायरमेंट हुआ मोदी गवर्नमेंट से, तब अगर हम बात करें तो इन्हें इंटरलोकेटर बनाया गया आसाम में। आसाम में जो एजेंट्स थे, ठीक है, और होम मिनिस्ट्री के बीच में जो दिक्कतें चल रही थी, तो बीच में इन्हें इंटरमीडिएटर की तरह इंटरलोकेटर बनाया गया और उन्होंने पूरे के पूरे मैटर को क्या किया था, सुलझाया था। इसके अलावा शर्मा, दिनेश्वर शर्मा जी को जो है स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया था जम्मू एंड कश्मीर का अक्टूबर 2017 में, और उन्हें रैंक दे दिया गया था किसका, कैबिनेट सेक्रेटरी का, ठीक है, रैंक दे दिया गया था किसका, कैबिनेट सेक्रेटरी का। जो प्रोपागेंडा हुआ था कश्मीर में उसमें भी ये क्या थे, बिल्कुल टेलीविजन चैनल्स को कैसे टैकल करना है उसमें भी ये शामिल थे। तो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी रहे दिनेश्वर शर्मा जी, जिनका हाल ही में क्या हो गया है, निधन हो गया है, ठीक है। और इसके अलावा जो है, ठीक है, फॉर्मर रिसर्च और analysis wing chief A S Daulat who worked with Sharma in Jammu and Kashmir, उन्होंने भी जो है शोक जताया है उनकी इस जो है दुखद अंत पर। तो दिनेश्वर शर्मा जी का हाल ही में निधन हो गया। लक्षद्वीप के क्या थे, एडमिनिस्ट्रेटर थे, ठीक है, लेफ्टिनेंट गवर्नर की तरह क्या कर रहे थे, काम कर रहे थे लक्षद्वीप के। यस, ओके, चलो अगर हम बात करें तो ये कुछ अपकमिंग बैचेस हैं जो हम स्टार्ट करने वाले हैं नाइन्थ ऑफ दिसंबर से, सिक्सटीन्थ दिसंबर से, ट्वेंटी थर्ड दिसंबर और थर्टी दिसंबर से। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप mahendras डॉट ओ आर जी की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। और इसके अलावा भाई आज जिनका भी एग्जामिनेशन है, बेस्ट ऑफ लक पूरे के पूरे महिंद्रा परिवार की तरफ से। और जो है सुबह नाइन फोर्टी फाइव से एनालिसिस चालू हो जाएगा Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, जहां पर आप सेक्शन वाइज एनालिसिस देख पाओगे कैसा पेपर आया है, कितना एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगा और ओवरऑल रिव्यू किस कैसा रहेगा। तो जिनका सेकंड, थर्ड या फोर्थ शिफ्ट में है, इसके अलावा जिनका एग्जामिनेशन ट्वेल्थ या थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर को है, वो लोग सुबह पौने दस से जुड़ जाएंगे, ठीक है। जिनका सेकंड शिफ्ट में है, पाँच दस मिनट जो है आप सेशन को देख लेना कि किस तरीके से जो है क्वेश्चन आए हैं, कोई यूजर इंटरफेस में चेंजेस तो नहीं आए हैं जिससे आपको एग्जामिनेशन में क्या मिलेगी, हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो सब लोग बता दो कि एमसीक्यू सेशन के लिए सब लोग रेडी हो, येस और नो? सब लोग रेडी हो गए हो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए, येस और नो? और पूरे के पूरे आंसर भाई सबके सही होने चाहिए। कुछ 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 क्वेश्चंस जो हैं वो कल की न्यूज के भी और कुछ क्वेश्चंस जो हैं आज की न्यूज के भी और कुछ क्वेश्चंस जो हैं जो हम न्यूज में इंक्लूड नहीं कर पाए वहां से भी हैं। तो बिल्कुल सब लोग रेडी हो, येस और नो? और दो सौ से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। आज बहुत सारे लोगों का पेपर भी है, तो फटाफट जो है चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन को देखने का नहीं होता, कहाँ आ जाना है, कमेंट बॉक्स में आ जाना है और आंसर देना स्टार्ट कर देना है। सब लोग रेडी हो? पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, name the player who has top the latest ICC men's T twenty player ranking of batsman after attaining the highest ever rating points in the format. उस खिलाड़ी का नाम बताइए जिनके प्रारूप में सबसे अधिक रेटिंग अंक प्राप्त करने वाले बल्लेबाजों की नवीनतम इंटर्न ICC men T twenty player ranking में शीर्ष स्थान जिन्होंने प्राप्त किया है। तो उस प्लेयर का नाम बताना है जिन्होंने ICC men T twenty player ranking of batsman जो है वो हासिल किया है। हाईएस्ट एवर रेटिंग पॉइंट जो है इनके रहे, सबसे ज्यादा रेटिंग से जो है क्या की गई है, बैटिंग की गई है, तो सबसे ज्यादा रेटिंग पॉइंट जो है वो रहे। बिल्कुल आंसर कौन सा है भाई, डेविड मलान है। कौन है आंसर? डेविड मलान है, विराट कोहली नहीं है। विराट कोहली जो है बारह हजार रन बनाने वाले ओडीआई जो है वो स्टार रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे कौन है, ICC men T twenty player ranking में शीर्ष स्थान हासिल किया सबसे ज्यादा हाईएस्ट रेटिंग के साथ, ठीक है, वो कौन रहे, डेविड मलान। तो left handed batsman David Malan जो इंग्लैंड को बिलोंग करते हैं, इन्होंने highest ever rating point achieve किया है for batsman in the MRF tyres, ठीक है। ICC men T twenty player ranking में सेकेंड ऑफ दिसंबर को उन्हें ये जो है रिकॉर्ड मिला है। तो thirty three year old Malan जो है उन्होंने नौ सौ पंद्रह पॉइंट जो है वो बनाए हैं। इसके अलावा ये फर्स्ट प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने नौ सौ पॉइंट जो है वो क्या किए हैं, क्रॉस किए हैं। तो हाईएस्ट एवर रेटिंग रन जिन्हें कहा जाता है वो बनाया किसने, डेविड मलान ने। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इंग्लैंड को बिलोंग करते हैं, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, name the Indian female entrepreneur who has topped the Kotak Wealth Hurun leading wealthy women ranking two thousand twenty। उस भारतीय महिला उद्यमी का नाम बताइए जिन्होंने कोटक वेल्थ और Hurun leading wealth women ranking list में शीर्ष स्थान हासिल किया है। तो कौन सी इंडियन फीमेल एंटरप्रेन्योर है जिन्होंने कोटक वेल्थ और हुरून लीडिंग वेल्दी वुमेन, सबसे ज्यादा रिचेस्ट वुमेन की लिस्ट में जो है शीर्ष स्थान हासिल किया है? ऑप्शन है राधा वेम्बू, किरण मजूमदार शाह, लीला गांधी तिवारी या फिर रोशनी नादर मल्होत्रा। तो बिल्कुल सब लोग सही आंसर देने लग गए भाई, कौन है? रोशनी नादर मल्होत्रा। किसकी? एचसीएल टेक्नोलॉजीज की। किसकी है? एचसीएल टेक्नोलॉजीज की चेयरपर्सन है रोशनी नादर मल्होत्रा जी। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर।
Nongpok Sekmai is adjudged as the India's topmost police station for 2020 by the Ministry of Home Affairs. The police station is in which state? Nongpok Sekmai को गृह मंत्रालय द्वारा 2020 के लिए भारत के शीर्ष सबसे पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया है। पुलिस स्टेशन जो है ये किस राज्य में है? तो अगर हम बात करें तो नोकपोई सेकई, ठीक है, नोकपाई सेकई जो है गृह मंत्रालय के द्वारा, होम मिनिस्ट्री के द्वारा जो है बेस्ट पुलिस स्टेशन बना है 2020 का। ये पुलिस स्टेशन जो है किस राज्य में लोकेटेड है? ऑप्शन है नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर या फिर असम। तो सारे के सारे नॉर्थ ईस्टर्न राज्यों के नाम आपको देखने को मिल रहे हैं। कहाँ पर लोकेटेड है? बिल्कुल बहुत सही आंसर आ गया है सबका। कहाँ पर लोकेटेड है भाई? मणिपुर में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? मणिपुर में लोकेटेड है। नोकपोई सेकमाई पुलिस स्टेशन जो बेस्ट पुलिस स्टेशन के तौर पर लिस्ट में शामिल हुआ है होम मिनिस्ट्री के द्वारा, गृह मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, the annual international sand art festival is organised in which state of the country? वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल जो है देश के किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? तो इंटरनेशनल सैंड आर्ट फेस्टिवल की शुरुआत जो है वो की जा चुकी है। कहां पर ये इंटरनेशनल सैंड आर्ट फेस्टिवल जो है चल रहा है? बिल्कुल जो है हमने इसे जो है न्यूज एनालिसिस में देखा भी था। तो इंटरनेशनल सैंड आर्ट फेस्टिवल कहां पर ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? ऑप्शन है नागालैंड, ओडिशा, गुजरात या फिर केरला। तो बिल्कुल कहां पर हो रहा है? कोणार्क कहां पर हो रहा है? ओडिशा में इंटरनेशनल सैंड आर्ट फेस्टिवल जो है वो सेलिब्रेट किया जा रहा है। इसके अलावा डांस फेस्टिवल भी जो है, कोणार्क डांस फेस्टिवल भी कहां पर चल रहा है? ओडिशा में ही चल रहा है। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की, who is known as the father of Indian navy? भारतीय नौसेना के पिता के रूप में किसे माना जाता है? ठीक है ना, तो फादर ऑफ इंडियन नेवी किन्हें कहा जाता है? भारतीय नौसेना के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? फटाफट सेशन को क्या करते जाना, शेयर करते जाना और पूरे के पूरे 200 लोगों के आंसर्स जो है वो मुझे दिखने चाहिए। Who is known as the father of the Indian navy? भारतीय नौसेना के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? भाई बहुत बढ़िया जो है आंसर आने लगे हैं। यस, बहुत बढ़िया Janardan sir, very good, Deepak sir, Praveen sir, Pankaj sir, Ragini ma'am, Nidhi ma'am, बहुत बढ़िया, साव-, अ, Sawan Bharti, very good, Ghanshyam sir, बहुत बढ़िया अंगद सर। नेक्स्ट अगर हम बात करें सोना मैम, गीता मैम, बिल्कुल फादर ऑफ इंडियन नेवी किन्हें कहा जाता है भाई? छत्रपति शिवाजी भोसले जी को कहा जाता है क्या? फादर ऑफ इंडियन नेवी, ठीक है ना। छत्रपति शिवाजी भोसले जी को नौसेना का पिता कहा जाता है, भारतीय नौसेना का। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, which company has top the Fortune 500 list of Indian companies in 2020? किस कंपनी ने 2020 में भारतीय कंपनी की फॉर्च्यून 500 सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो कौन सी कंपनी रही है जिसे फॉर्च्यून 500 के लिस्ट में जो है शामिल किया गया है और टॉप किया है उस कंपनी ने? तो नो डाउट कौन सी है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें ऑयल से लेकर सारी की सारी इंडस्ट्रीज तक कौन सी कंपनी रही है भाई?
SBI, रिलायंस, ओएनजीसी या आईओसीएल, तो कौन सी रही है? रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जिसे फॉर्च्यून 500 लिस्ट की इंडियन कंपनीज में शामिल किया गया है, टॉप किया है। दूसरे नंबर पर रही है कौन सी? इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। दूसरे नंबर पर कौन सी रही है? इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन आईओसीएल। और तीसरे नंबर पर रही है कौन सी? ONGC, oil and natural gas corporation. तो पहले की तीन इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो पहले नंबर पर है रिलायंस इंडस्ट्रीज, कितना रेवेन्यू जो है वो निकल कर आया, कितना जो है राजस्व कमाया, वो रेवेन्यू आपको यहाँ पे मेंशन है, ठीक है, रेवेन्यू जो है आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है। दूसरे नंबर पर रही आईओसीएल और तीसरे नंबर पर रही कौन सी कंपनी भाई? ओएनजीसी रही। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Ministry of AYUSH will develop Nisarg Gram campus at which city as a twenty first century abode of naturopathy. फटाक से बता दो, आयुष मंत्री जो है कहाँ पर जो है निसर्ग ग्राम परिसर का विकास कर रहा है जो 21वीं सदी का प्राकृतिक चिकित्सा के रूप में जो है काम करेगा। तो निसर्ग कैंपस जो है आयुष मिनिस्ट्री कहाँ पर बना रही है और बिल्कुल निसर्ग कैंपस को कहाँ पे बनाया जा रहा है? ये निसर्ग कैंपस बनाया जा रहा है कहाँ पर? कहाँ पर? पुणे में बनाया जा रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सारे के सारे हर्ब्स दिखाई दे रहे हैं आपको, जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं और बहुत ही फायदेमंद होते हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है निसर्ग कैंपस बना रहा है कहाँ पर? पुणे में। कहाँ पर बनाया जा रहा है? पुणे में बनाया जा रहा है, जो प्राकृतिक चिकित्सा के रूप में काम करेगा। अगर हम इस न्यूज के बारे में और बात करें तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी मतलब एनआईएन, ये भी कहाँ पर लोकेटेड है? पुणे में। अब इसी का नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? निसर्ग ग्राम कर दिया जाएगा, ठीक है। इसी का नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? निसर्ग ग्राम कर दिया जाएगा। एनआईएन मतलब नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी जो है ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंडर ऑलरेडी काम कर रही थी, ठीक है। तो गांधी जी की लीडरशिप में 1945 में जो है बहुत सारे फंक्शंस लेकर आए गए थे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी के। तो अब इसी का नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? निसर्ग ग्राम कर दिया जाएगा। इसी का नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? निसर्ग ग्राम कर दिया जाएगा। और यहाँ पे निसर्ग उपचार जो है वो किया जाएगा, मतलब नेचुरोपैथी के थ्रू जो है डिसीजेस को क्योर किया जाएगा। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, What is NMR test? NMR test जो है वो क्या होता है, ठीक है। तो एनएमआर टेस्ट जो होता है वो हनी के, हनी मतलब शहद जो है उसके अडल्ट्रेशन, उसमें कितनी मिलावट है, हनी की प्योरिटी को चेक करने के लिए किया जाता है एनएमआर टेस्ट, जिसका फुल फॉर्म होता है क्या? न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस टेस्ट, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है? न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस टेस्ट होता है जिसका फुल फॉर्म। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है न्यूज निकल कर आई थी कि सीएसई, सीएसई की बात करें अगर हम तो centre for science and environment, CSE जो है उसने nuclear magnetic response test conduct कराया है, जिसमें हनी के अडल्ट्रेशन मतलब मिलावट के बारे में बात की गई है। तो इंडियन कंपनीज के हनी के सैंपल जो है वो भेजे गए थे जर्मनी लैब में, और जो है एक न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस टेस्ट किया गया है जिसमें, जिसमें जो है सिर्फ और सिर्फ इंडिया के तीन ब्रांड्स ने इस टेस्ट को क्या किया है, पास किया है।
बाकी सब में कहा गया है कि इतना ज्यादा अडल्ट्रेशन है, जिसमें कुछ में 25% है, कुछ में 15 है और कुछ हनी की कंपनीज में तो हनी में 75% तक अडल्ट्रेशन है, मिलावट है, शुगर सिरप मिलाया जा रहा है। क्या मिलाया जा रहा है भाई? शुगर सिरप मिलाया जा रहा है। तो ब्रांडेड जो कंपनीज के 22 सैंपल लिए गए थे उसमें से जो है ब्रांडेड कंपनीज जो है उन्होंने एनएमआर टेस्ट फेल किया है। सिर्फ 3 कंपनीज ऐसी हैं जिसने जो है एनएमआर टेस्ट जो है वो क्या किया है, पास किया है। ये भी कहा गया इस पूरी रिपोर्ट में कि जो एफएसएसएआई मतलब food safety and standard authority of India है, जो एफएसएसआई मार्क्ड करती है प्रोडक्ट को, उसने भी जिन जिन प्रोडक्ट को मार्क किया था, हनी को मार्क किया था, उसमें से भी 50% ऐसे रहे जो अडल्ट्रेटेड निकले हैं, मतलब जिसमें मिलावट है। वो कौन कौन सी 3 ब्रांड्स हैं जिसने ये जो है प्योरिटी टेस्ट पास किया, तो भाई देख लो, ठीक है, सफोला, मार्क्ड फिट सोना और नेचर्स नेक्टर, ये 3 हनी ब्रांड्स रहे हैं जिसने सिर्फ जो है ये NMR test, nuclear magnetic resonance test जो है वो क्या किया है, पास किया है। अच्छा, जनरली एनएमआर टेस्ट जो है वो हमारे देश में कोई लॉ नहीं है कि किया जाता है, लेकिन जब प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट किया जाता है, उसका निर्यात किया जाता है, तो एनएमआर टेस्ट क्या हो जाता है, जरूरी हो जाता है। ठीक है, एनएमआर टेस्ट वहां पे क्या हो जाता है, जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। In which Indian state is the upper Manair dam located? Bharat के किस राज्य में ऊपरी मन्नेर बांध स्थित है? तो अपर मन्नेर डैम न्यूज में बना रहता है, ठीक है। अपर मन्नेर डैम कहाँ पर लोकेटेड है? तो नर्मदा जो है, नर्मदा के पास जो है ये लोकेटेड है अपर मन्नेर डैम। और कहाँ पर लोकेटेड है ये बांध? तेलंगाना में लोकेटेड है। कहाँ पर बांध लोकेटेड है? तेलंगाना में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जो है कौन सी ऑर्गेनाइजेशन निकालती है? भाई पूछा जा रहा है विश्व निवेश रिपोर्ट जो है कौन सी ऑर्गेनाइजेशन निकालती है? वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट रहती है कि किस कंट्री में कितना निवेश किया गया है। तो विश्व निवेश रिपोर्ट कौन सी ऑर्गेनाइजेशन निकालती है? ऑप्शन है आईएमएफ, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, अंकटैड या फिर वीपो। तो वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट बिल्कुल सब लोग सही आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Ritesh sir, Richa ma'am, very good, very good everyone, Smriti ma'am, Abhishek sir बहुत बढ़िया, Sangeeta ma'am, Nisha ma'am, Sona ma'am, Asad राइडा, पिंकू सर बहुत बढ़िया, Suraj sir, Ghanshyam sir, Pawan sir, Akbar Ansari, ठीक है। वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट कौन सी ऑर्गेनाइजेशन निकालती है भाई? UNCTAD. United Nation conference on trade and development जो कहां पर लोकेटेड है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, India's first submarine museum INS Kursura is located in which state? Bharat का पहला पनडुब्बी संग्रहालय भाई आईएनएस कुरुसुरा किस राज्य में स्थित है? तो आप देख रहे हो कि पनडुब्बी संग्रहालय है आईएनएस कुरुसुरा जो है कलावरी, कलावरी जो है, कलावरी एक सबमरीन थी, ठीक है, कलावरी जो टाइप है वो सबमरीन थी, उस पर जो है क्या बनाया गया है, एक पूरा का पूरा संग्रहालय बनाया गया है आईएनएस कुरुसुरा नाम का। और ये जो संग्रहालय है, ये म्यूजियम है, ये कहाँ पर बनाया गया है? तो ये कहाँ पर बनाया गया है? विजांग मतलब विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में बनाया हुआ है, ठीक है। तो आईएनएस कुरुसुरा नाम की ये फर्स्ट सबमरीन म्यूजियम है, पनडुब्बी का सबसे पहला म्यूजियम है, और ये कहाँ पर लोकेटेड है? आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, इटालियन ग्रैंड प्री किसने जीता? इटालियन ग्रैंड प्री जो है वो किसने जीता है? British grand prix, Turkish grand prix, इसके बारे में बात नहीं हो रही है, फटाक से बता दो। यस, जो है रात में मैंने ये क्वेश्चंस कराए थे शौविक सर, मैं रिवीजन करा रही हूँ एक बार। इटालियन ग्रैंड प्री जो है वो बिल्कुल किसने जीता है? पियारी गैसले ने जीता है। किसने जीता है? पियारी गैसले ने जीता है, जो कहाँ से बिलोंग करते हैं? फ्रांस से बिलोंग करते हैं और अल्फा रॉरी जो है वो चलाते हैं। ठीक है, कहाँ से बिलोंग करते हैं? फ्रांस से बिलोंग करते हैं। तो बिल्कुल इन्होंने लुइस हैमिल्टन ने नहीं जीता है इटालियन ग्रैंड प्री। अगला क्वेश्चन आ रहा है, आरबीआई ने ये कहा है कि किस बैंक को, किस बैंक को अब एलएएफ, एमएसएफ, नोटिस मनी और कॉल मनी के थ्रू जो है पैसा लेकर वो लोग भी मार्केट में लिक्विडिटी लेकर आ सकते हैं, मार्केट में जो है फ्लो ऑफ मनी लेकर आ सकते हैं। तो आरबीआई ने जो है किसको ये एक्सेसिबिलिटी दे दी है, किसको ये अधिकार दे दिया है कि वो भी एलएएफ, एमएसएफ, कॉल मनी और नोटिस मनी में शामिल होकर मार्केट में पैसों के फ्लो को बढ़ा सकते हैं। तो ऐसे किस बैंक को आरबीआई ने जो है परमिशन दे दी है? ऑप्शन है आरआरबी, कोऑपरेटिव बैंक, गैर अनुसूचित बैंक या फिर पेमेंट बैंक्स। तो आरबीआई ने जो है कल मॉनेटरी पॉलिसी की जो रिपोर्ट आई है उसमें ये कहा है कि अब जो है रीजनल रूरल बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक भी कॉल मनी, नोटिस मनी के थ्रू दूसरे ग्रामीण बैंकों से पैसों का लेन देन कर सकते हैं। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी एमएसएफ के थ्रू रातों रात जो है आरबीआई से पैसों की बोरिंग कर सकते हैं और एलएएफ लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी में भी क्या हो सकते हैं, शामिल हो सकते हैं। तो रीजनल रूरल बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक को परमिशन दे दी गई है। आई होप सबने मॉनेटरी पॉलिसी जो है पढ़ी हुई होगी अपनी क्लासेस में और सारे टर्म्स के बारे में सुना होगा, और जिनने नहीं सुना होगा जो हमारी जूम के क्लासेस से कनेक्टेड है तो क्लासेस में सारी की सारी क्लासेस में जो है मॉनेटरी पॉलिसी पढ़ाई ही जाएगी, बिल्कुल आप उसकी टेंशन मत लेना। तो अभी तक रीजनल रूरल बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक इन सारी फैसिलिटीज से नहीं जुड़े हुए थे। ये लोग जो थे नाबार्ड के ऊपर पूरी तरीके से निर्भर हुआ करते थे, लेकिन अब आरबीआई ने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक को भी पूरी परमिशन दे दी है। अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, जो बिडेन, ठीक है, जो यूएसए के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने कोविड नाइनटीन फाइट के लिए जो यूएस में चल रही है, जो पूरी कमेटी बनी हुई है, उसके लिए जो है कौन नेतृत्व करेंगे उसका नाम घोषित कर दिया है। तो अमेरिका में कोविड उन्नीस लड़ाई का नेतृत्व करने के लिए जो बिडेन ने किसे चुना है? तो जो बिडेन ने जो है कोविड नाइनटीन फाइट के लिए जो कमेटी बनी है उसके लिए किसका नाम चुना है? तो वो है इंडियन अमेरिकन कौन? विवेक मूर्ति जी। इंडियन अमेरिकन विवेक मूर्ति जी का जो नाम जो है चुना गया है किसके द्वारा? जो बिडेन के द्वारा। अगर हम बात करें तो यूएस के प्रेसिडेंट जो बिडेन ने सिलेक्ट किया है कोविड नाइनटीन एडवाइजर के तौर पर डॉक्टर विवेक मूर्ति जी का नाम, जो यूएसए के नेक्स्ट सर्जन जनरल रहेंगे। अगर हम बात करें सर्जन जनरल की, तो यूएसए में सर्जन जनरल जो होती है वो पब्लिक हेल्थ में हाईएस्ट पोस्ट होती है। उसके लिए किसका नाम चुना गया है? इंडियन अमेरिकन विवेक मूर्ति जी का नाम चुना गया है। ठीक है, तो बिडेन्स की कोरोना वायरस एडवाइजरी जो बोर्ड है उसके ये जो है क्या रहेंगे? अध्यक्ष रहेंगे, एडवाइजर के तौर पर ये काम करेंगे। ठीक है, तो ये इंडियन अमेरिकन है डॉक्टर विवेक मूर्ति जी, जिनका नाम चुना गया है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन, फिक्की के नए प्रेसिडेंट किन्हें बना दिया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Federation of Indian chambers of commerce and industry, FICCI के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Federation of Indian chambers of commerce and industry, जो इंडस्ट्रीज का एक समूह है। पहले फिक्की की प्रेसिडेंट कौन हुआ करती थी? संगीता रेड्डी जी हुआ करती थी। अब किन्हें बना दिया गया है? तो किन्हें बना दिया गया है? उदय शंकर जी को बना दिया गया है फिक्की का नया अध्यक्ष। ठीक है, केशव मुरुगेश का नाम सुना होगा, नैसकॉम से रिलेटेड है। ठीक है, नए अध्यक्ष बना दिया गया है किन्हें? उदय शंकर जी को। अगर मैं बात करूं तो फिक्की का फुल फॉर्म क्या होता है? Federation of Indian chambers of commerce and industry. Federation of Indian chambers of commerce and industry, जिन्होंने उदय शंकर का नाम जो है प्रेसिडेंट के तौर पर घोषित किया है। उदय शंकर जी जो है वॉल्ट डिज्नी कंपनी और स्टार और डिज्नी इंडिया के क्या रह चुके हैं? ऑलरेडी चेयरमैन रह चुके हैं। ये सक्सीड करेंगे, ये स्थान लेंगे किसका? संगीता रेड्डी जी का, जो ज्वाइंट मैनेजिंग डायरेक्टर है कहां पर? अपोलो हॉस्पिटल्स ग्रुप में। तो संगीता रेड्डी जी को क्या करने वाले हैं? रिप्लेस करने वाले हैं कौन? उदय शंकर जी। नेक्स्ट आ रहा है अगला question. Reserve Bank of India Governor Shaktikanta Das ji announced that the RBI has enhanced limit for contactless card payment from rupees two thousand to what amount? भारतीय रिजर्व बैंक ने ये कहा है कि आरबीआई ने संपर्क रहित कार्ड भुगतान की सीमा को 2000 से बढ़ाकर कितना कर दिया है। तो अब हम देखते हैं कि कॉन्टैक्टलेस कार्ड पेमेंट होती है, मतलब आप कार्ड को मशीन पर सिर्फ क्या करते हो, टच करते हो तो ऑटोमेटिकली पैसा डिटेक्ट हो जाता है, आपको जो है पिन डालने की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो ये जो कॉन्टैक्टलेस कार्ड पेमेंट है, पहले इसकी लिमिट सिर्फ 2000 हुआ करती थी, आप 2000 तक ही कॉन्टैक्टलेस कार्ड पेमेंट कर पाते थे, लेकिन इस लिमिट को बढ़ा दिया गया है कितने हजार तक? 5000 तक इस लिमिट को बढ़ा दिया गया है आरबीआई के द्वारा। तो अपने आप में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा ये कि 2000 से लिमिट को 5000 बढ़ाया गया। सीधी सी बात है भाई, डिजिटल ट्रांजैक्शंस को क्या देना है, बढ़ावा देना है, तो कहीं ना कहीं इन चीजों का इस्तेमाल तो करना पड़ेगा। लेकिन कॉन्टैक्टलेस कार्ड पेमेंट में ये बात कहूँ कि अपने कार्ड्स को भाई संभाल के रखा करो, ठीक है, क्योंकि अगर किसी को भी कार्ड पड़ा मिल गया और उसने कॉन्टैक्टलेस कार्ड पेमेंट कर दी तो ये भी एक इशू हो सकता है, सिक्योरिटी इशू हो सकता है, क्योंकि जो है ऑटोमेटिकली पैसा क्या हो जाता है, बिना पिन डाले क्या होने लग जाता है, डिटेक्ट हो जाता है। तो कॉन्टैक्टलेस कार्ड जो है ये पूरी तरीके से काम करने लग गए हैं देश में, और बहुत सारे जो है शॉप्स में भी आप देखते होंगे कि अब कॉन्टैक्टलेस कार्ड पेमेंट होने लग गई है। यस, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। यूनिप का हेडक्वार्टर बता दो जल्दी से, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर बता दो जल्दी से। भाई एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस आज की न्यूज के हैं, कुछ कल की न्यूज के हैं और कुछ परसों के न्यूज के भी हैं, तो एक भी किसी का आंसर गलत नहीं होना चाहिए। यूनिप का हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? बिल्कुल यूनिप का मुख्यालय, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो भाई, स्विट्जरलैंड नहीं करके आना, कहाँ पर लोकेटेड है? ठीक है, पवन सर जो है बहुत सारे जीरो जीरो ज्यादा हो गए हैं, ठीक है ना। तो यूनिप का हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? बिल्कुल।
यूनिप का हेडक्वार्टर जो है कहाँ पर लोकेटेड है, कहाँ पर है भाई? नायरोबी केनिया में है। कहाँ पर लोकेटेड है? नायरोबी केनिया में। नायरोबी कैपिटल है केनिया की। अगला क्वेश्चन, नेशनल फार्मर्स डे किसान दिवस कब मनाया जाता है? नेशनल फार्मर्स डे किसान दिवस जो है कब सेलिब्रेट किया जाता है? किसी का गलत नहीं होना चाहिए। बहुत बढ़िया Manish sir, Palak ma'am, Akash sir, किसान दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है फटाक से बता दो। नेशनल फार्मर्स डे कब मनाया जाता है भाई? कब मनाया जाएगा? 23 दिसंबर को चौधरी चरण सिंह जी के उपलक्ष्य में। कब मनाया जाएगा? 23 दिसंबर को चौधरी चरण सिंह जी के उपलक्ष्य में। ठीक है, अगर हम बात करें तो आज जो है हमारे इंपॉर्टेंट ट्राइबल ग्रुप्स का सेकेंड पार्ट है। ठीक है, एक जो है आदिवासी समूह हमने किया था जरावाज, वहां पे इंपॉर्टेंट ट्राइब्स थे जो कहाँ के थे? अंडमान के थे जरावाज। ठीक है, तो आज इंपॉर्टेंट ट्राइबल ग्रुप्स में बात कर लें तो वो क्या है, हिमाचल प्रदेश में कौन सा आदिवासी समूह पाया जाता है तो वो कौन सा है? गड्डीज। ठीक है, मध्य प्रदेश की बात करें तो गोंड भी है, इसके अलावा बैगा एक इंपॉर्टेंट ट्राइबल समूह है कहाँ का? मध्य प्रदेश का। और मणिपुर का जो इंपॉर्टेंट ट्राइबल समूह है, आदिवासी समूह है, उसका नाम क्या है? कुकी या खोंजोस। ठीक है, कौन सा है? कुकी या खोंजोस। अब देखो इसमें हिमाचल प्रदेश की बात करें और मध्य प्रदेश की बात करें तो इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो है हमने कल बात की थी जरावास के बारे में, जो एक इंपॉर्टेंट आदिवासी समूह था कहाँ का? अंडमान आइलैंड का। इसमें से बहुत क्वेश्चन आता है। ठीक है, इसमें से बहुत क्वेश्चन आता है। तो ये लोग कौन कौन से इंपॉर्टेंट फेस्टिवल जो है सेलिब्रेट करते हैं वो भी जो है मैं लास्ट में मेंशन करती जा रही हूँ। ठीक है, आप जो है इसे भी एक बार पढ़ लेना, इसे भी एक बार पढ़ लेना पीडीएफ से। तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ज्यादा ज्यादा नहीं कर रहे हैं, जो जो इंपॉर्टेंट है तो तीन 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 करके क्या कर रहे हैं उसके नाम कर रहे हैं, जिससे थोड़ा थोड़ा क्या होता जाए, रिवाइज होता जाए। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जो अभी तक टेलीग्राम चैनल से कनेक्टेड नहीं है, बिल्कुल आप चांदनी Mahendras जी ए जी एस के नाम से सर्च करके टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। अगर सीटी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सीटी चैनल को क्या कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आने वाले कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की मिस ना हो पाए। तो जैसे ही कोई भी गवर्नमेंट की तरफ से इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आएगा बिल्कुल इस चैनल पर जो है आपको दिखाई दे जाएगी, और जैसे ही सिलेबस आएगा तो क्लासेस जो है यहाँ पे पूरी तरीके से स्टार्ट हो जाएंगी। चलो आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you very much to all of you जो हमारे साथ नए कैंडिडेट्स जुड़े हुए थे। सेशन को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करें और जाते जाते सेशन को क्या करते जाइएगा, लाइक करते जाइएगा। अब अगर हम बात करें तो कल है संडे, तो कल अगर संडे है तो हम बात करेंगे बिल्कुल जो है टॉप के क्वेश्चंस की, और ऐसे क्वेश्चंस हम करेंगे कल जो करंट से भी रिलेटेड हो, जो पूरे पुराने करंट से भी रिलेटेड हो, ठीक है, SSC के एग्जामिनेशन और Railway के एग्जामिनेशन में जो काम में आए ऐसे स्टैटिक क्वेश्चन जो SSC, बैंक, Railway सारे एग्जामिनेशन में काम में आए, तो वो कुछ क्वेश्चंस करेंगे हम कल संडे में, ठीक है। तो कल जो है संडे रहेगा, तो बिल्कुल आज से जो है वीकेंड स्टार्ट हो चुका है। जिनका जिनका एग्जामिनेशन है आज, बेस्ट ऑफ लक पूरे Mahendras की टीम की तरफ से बढ़िया से पेपर देकर आना है, टेंशन मुक्त होकर जाना है और थोड़ा पहले चले जाना है और सारे के सारे डॉक्यूमेंट साथ में लेकर जाना और भगवान का नाम लेना, अपने माता पिता का नाम लेना, ठीक है। आपने अगर मेहनत की है तो कभी भी आपके साथ जो है वो बुरा नहीं होगा, सब कुछ बहुत अच्छा अच्छा होगा। और पेपर अगर टफ लगेगा तो अगर आपके लिए टफ है तो सबके लिए टफ होगा, ये बात ध्यान रखना। और आपके लिए ईजी है तो सबके लिए ईजी होगा। तो स्पीड को वहां पे क्या करके रखना है, मेंटेन करके रखना है, बिल्कुल हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है।
आराम से पेपर देना, ये सोच के कि मेरा सिलेक्शन क्या है, पक्का है। Thank you very much to all of you. सब लोग अपना ध्यान रखना, अपने परिवार का ध्यान रखना, सुरक्षित रहना और जिनके एग्जामिनेशन है वो थोड़ा घूमना फिरना बंद कर दो क्योंकि कोविड की लहर खत्म नहीं हुई है। अपने स्वास्थ्य को संभाल के रखना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस समय जिनके एग्जामिनेशन है, ठीक है, तभी आप जो है अच्छे से पेपर दे पाओगे और एंट्री भी तभी मिल पाएगी। Thank you very much to all of you आज के सेशन के जुड़ने के लिए। Bye bye guys, take care, जय हिंद।